नेक्स्ट एग्जांपल है Modulo-6 down counter. तो इस काउंटर में हमें डाउन सीक्वेंस प्राप्त करना है। डाउन सीक्वेंस का मतलब हमें पहले डिवाइस को प्रीसेट मोड में डालना पड़ेगा। प्रीसेट का मतलब सभी फ्लिप फ्लॉप को वन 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 के स्टेट्स में डालना पड़ेगा और वहाँ से हम डाउन करेंगे, कम होगा और वैल्यू जब छः स्टेट्स काउंट कर लेगी तो दोबारा से रिपीट मोड में वो अपने प्रीसेट वैल्यू पे पहुँच जाएगी। इसका मतलब ये है कि वन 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 से स्टार्ट करना है, one one zero, one zero one, one zero zero, zero one one, zero one zero, तो छः स्टेट्स हो गए और ज़ीरो वन ज़ीरो के बाद उसको वापस से प्रीसेट मोड में वन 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 पे आना है। इसे हम कहेंगे प्रीसेट या हम सेट भी कह सकते हैं। अच्छा, डाउन सीक्वेंस में जो इनवैलिड स्टेट है इसके बाद जो आ-, आएगा किसी नॉर्मल, अ, काउंटर में आएगा वो होता है ज़ीरो ज़ीरो वन। मतलब इसके बेसिस पे हमें एक्सटर्नल गेट लगाना होगा, एक्सटर्नल गेट कनेक्शन इसके बेसिस पे लगाना होगा। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले तीन फ्लिप फ्लॉप्स यूज़ कर लेते हैं क्योंकि तीन बिट वाला काउंटर ये है। ठीक है, सिमिलरली ये A B C J A K A Q A Q A bar J B K B Q B Q B bar J C K C Q C Q C bar. ठीक, क्लॉक का कनेक्शन कर देते हैं। ये एक्सटर्नल क्लॉक लग गया यहाँ पे। यहाँ पर चूंकि डाउन सीक्वेंस लेना है तो हम क्यू ए बार को क्लॉक के रूप में यूज़ करेंगे और यहाँ क्यू बी बार को क्लॉक सीक्वेंस, क्लॉक के इनपुट के रूप में यूज़ करेंगे। आउटपुट हम Q C Q B Q A से ही लेंगे, तो हम आउटपुट को यहाँ से निकाल सकते हैं ऐसे Q A Q B Q C. ठीक, तो डिवाइस सबसे पहले प्रीसेट मोड में रहेगी। प्रीसेट के लिए हम यहाँ पर एक प्रीसेट इनपुट लगा देते हैं जिसको हम कहेंगे P S T bar, P S T bar, P S T bar, और इनको आपस में शॉर्ट कर देते हैं जैसे कि हम पिछले काउंटर्स में क्लियर बार इनपुट को शॉर्ट कर रहे थे। अब हम यहाँ पर एक गेट लगा देते हैं। यूजुअली हम लोग नैंड गेट ही यूज़ करते हैं। इसके तीन इनपुट्स हो जाएंगे क्योंकि तीन यहाँ पर, अ, आउटपुट्स हैं। इस पी एस टी बार का मतलब हो गया कि अगर हम इस नैंड गेट के आउटपुट को ज़ीरो लेंगे और इसका कनेक्शन अगर पी एस टी बार से करेंगे तभी ये डिव-, सारे डिवाइसेस अपने, अ, इनिशियल स्टेट वन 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 या प्रीसेट स्टेट में आ जाएंगे। तो हम इसका कनेक्शन सीधे इसके प्रीसेट इनपुट पे कर देते हैं।
अब हमें किस सिग्नल को पकड़ना है, वो ज़ीरो ज़ीरो वन है। ज़ीरो ज़ीरो वन कैसे है? Q C Q B Q A. तो वन ऑलरेडी है यहाँ पे, हमको पता है कि इस नैंड गेट के तीनों इनपुट्स वन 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 होंगे तभी इसका आउटपुट ज़ीरो आएगा। तो क्यू ए तो वन है ही ऑलरेडी, क्यू बी के आगे एक नॉट गेट लगा दें और क्यू सी के आगे एक नॉट गेट लगा दें और यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। ठीक, एक मेथड ये है। इस मेथड में ऑब्वियसली हमारे पास दो नॉट गेट लगाने पड़ रहे हैं, जबकि फ्लिप फ्लॉप में हमारे पास कॉम्प्लीमेंटेड आउटपुट अवेलेबल रहते हैं। तो हम इस नैंड गेट की जगह और इस, इस कॉम्बिनेशन की जगह पे नैंड गेट लगा सकते हैं। सेम कनेक्शन ही होगा, इसकी जगह पे, इतने पार्ट की जगह पे हम ये पार्ट बना सकते हैं। तो यहाँ पर क्या करना होगा, ये कनेक्शन जो सबसे ऊपर वाला इनपुट है उसे हम लोग क्यू ए ही देंगे। ये जो देंगे ये हो जाएगा क्यू बी बार और ये हो जाएगा क्यू सी बार। तो क्यू बी बार और क्यू सी बार हमारे पास अवेलेबल ऑलरेडी है। तो यहाँ से वायर लेकर हम यहाँ पे कनेक्ट करके इस नैंड गेट का आउटपुट हम प्रीसेट इनपुट पे दे देंगे। तो डिवाइस प्रीसेट हो जाएगी और हमारे पास केवल सिक्स स्टेट्स ही रहेंगे, वो भी डाउन सीक्वेंस में। तो इसे हम लोग कहेंगे modulo six down counter. Thank you.